जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। अपनी राजस्थान जीके की क्लास होगी, सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सभी ऑल एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं। राजस्थान का प्रजामंडल टॉपिक है आज अपना। और इससे पहले मैं बता दूं कि कल चौदह जुलाई को चौदह जुलाई को एक विशेष सूचना सभी विद्यार्थियों के लिए, साथियों के लिए कि चौदह जुलाई को शाम को आठ बजे आठ पीएम पर कंप्यूटर की मैराथन क्लास स्टार्ट होगी। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल, पटवारी, ग्राम सेवक, एलडीसी सभी एग्जाम के लिए। यानी मैराथन क्लास का मतलब है कि पूरा आपको सिलेबस करवा दिया जाएगा एक ही क्लास में, पूरा कंप्यूटर का। ढाई तीन घंटे की मात्र क्लास होगी, पूरा सिलेबस आपको करवा दिया जाएगा, साथ में क्वेश्चन भी करवाए जाएंगे और बाद में आपको इसकी थ्योरी भी बताई जाएगी, तो आप उसमें ज़रूर जुड़ें। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपने सही आंसर दे दिया होगा। कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? कहने का मतलब एक तरफ इधर प्रजामंडल दे रखा है, दूसरी तरफ उनके संस्थापक का नाम दे रखा है कि किस प्रजामंडल का संस्थापक कौन है। सुमेलित नहीं है। जैसलमेर के कौन है? मिठालाल व्यास। कोटा के कौन है? नेनूराम शर्मा। जयपुर के कौन है? कपूरचंद पाटनी। बूंदी के कौन है? गोपीलाल यादव। तो इसका सुमेलित कौन सा नहीं है साथियों? बिल्कुल बूंदी के गोपीलाल यादव सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों क्या है? सुमेलित है। तो दे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखें सेकंड, बिल्कुल जेंटलमैन एग्रीमेंट का संबंध रहा है जयपुर रियासत से, जोधपुर रियासत, मेवाड़ रियासत या झालावाड़ रियासत। जेंटलमैन एग्रीमेंट का संबंध किससे रहा है? बिल्कुल जयपुर रियासत से रहा है। किसे? जयपुर रियासत। जो भी विद्यार्थी ए बता रहे हैं सभी का स्वागत है, वेलकम। एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दें इस लाइव क्लास को। मेवाड़ पुकार क्या नाम है? मेवाड़ पुकार जयनारायण व्यास द्वारा संपादित एक मासिक पत्रिका थी। मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र था जो महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया। मेवाड़ प्रजामंडल का साप्ताहिक अखबार था। केसरी सिंह बारहठ द्वारा रचित एक शौर्य वीर गाथा थी। तो मेवाड़ पुकार क्या थी साथियों? बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो भी विद्यार्थी बे दे रहे हैं सभी का राइट है। मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र था जो महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया, बिल्कुल करेक्ट है।
अगला देखें प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। सिरोही प्रजामंडल, बूंदी प्रजामंडल, डूंगरपुर प्रजामंडल, धौलपुर प्रजामंडल। एक तरफ दे रखा है यहाँ पर गोकुल भाई भट्ट, बूंदी प्रजामंडल के पंडित न्यूनराम शर्मा, डूंगरपुर प्रजामंडल के है भोगीलाल पांड्या और धौलपुर प्रजामंडल के है कपूरचंद पाटनी। तो कौन सा युग्म गलत है इनमें से बताना है आपको। इसका करेक्ट आंसर दे हो जाएगा धौलपुर प्रजामंडल के कौन, कपूरचंद पाटनी, ये यहाँ पर बिल्कुल रॉन्ग होगा। बाकी सिरोही के कौन है संस्थापक, गोकुल भाई भट्ट है। बूंदी प्रजामंडल के नयूनराम शर्मा, डूंगरपुर के भोगीलाल पांड्य, बिल्कुल पांड्या बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक तरफ प्रजामंडल है, दूसरे पर तरफ उनका संस्थापक दे रखा है, ठीक है। इनमें से एक सुमेलित कौन सा नहीं है, यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रजामंडल से प्रश्न आएगा तो एक क्वेश्चन में चार प्रश्न डाल देगा एग्जामिनर। तो सुमेलित कौन सा नहीं है बिल्कुल बताना है आपको। सिरोही प्रजामंडल के गोकुल भाई भट्ट बिल्कुल राइट है। करौली की बात करें तो करौली के कौन है, त्रिलोकचंद माथुर राइट है। जैसलमेर के मीठालाल व्यास और अलवर के लादूराम व्यास, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, गलत कथन हो जाएगा। अगला देखें प्रश्न संख्या छः, इसमें आपको सुमेलित करना है। क्या करना है, सुमेलित करना है। कूट आपको दे रखा है, एक तरफ दे रखा है राजस्थान सेवा संघ, दूसरा है देश हितैषी परोपकारी सभा, नंबर तीन है अखिल भारतीय राज्य अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद, चैम्बर ऑफ प्रिंसेज। सुमेलित आपको करना है, कौन सा कूट यहाँ पर सुमेलित है। स्थापना वर्ष इनकी दे रखी है सामने, एक तरफ संस्था दे रखी है, दूसरी तरफ उनकी स्थापना वर्ष दे रखी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ, बिल्कुल क्या हो जाएगा रे आंसर कमेंट बॉक्स में दे, उन्नीस सौ उन्नीस बिल्कुल राइट है। देश हितैषी परोपकारी सभा की स्थापना कब हुई, अठारह सौ सतहत्तर। अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद की उन्नीस सौ सत्ताईस और चैम्बर ऑफ प्रिंसेज की उन्नीस सौ इक्कीस में। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ए जो भी विद्यार्थी दे रहे हैं सभी का राइट है। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। ये वापस सुमेलित वाले क्वेश्चन मिलेंगे आपको, प्रजामंडल में से इस टॉपिक से तो यही मिलेगा। जैसलमेर राज्य प्रजामंडल के मीठालाल व्यास, डूंगरपुर राज्य के भोगीलाल पांडे, बीकानेर के जयनारायण व्यास, झालावाड़ प्रजामंडल के कन्हैयालाल मित्तल। तो कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट आंसर यहाँ पर से हो जाएगा, बीकानेर प्रजामंडल के जयनारायण व्यास नहीं है, ये यहाँ पर क्या है, बिल्कुल गलत है। जैसलमेर प्रजामंडल के मीठालाल व्यास, डूंगरपुर के हो गए अपने भोगीलाल पांड्या, इसके अलावा झालावाड़ के हो गए कन्हैयालाल मित्तल। अगला देखें, नयून राम किस आंदोलन से संबंधित थे? नयून राम का संबंध किस आंदोलन से है? ए है बिजोलिया आंदोलन, बेंगू आंदोलन, बूंदी प्रजामंडल, जोधपुर प्रजामंडल।
राइट आंसर यहाँ पर से हो जाएगा बूंदी प्रजामंडल आंदोलन से। किससे है? बूंदी प्रजामंडल आंदोलन से। अगला देखें, मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेता जिन्हें 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में गिरफ्तार किया गया, मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेता कौन थे? मोहनलाल सुखाड़िया, माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता या उपयुक्त सभी? बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा। मोहनलाल सुखाड़िया, माणिक्यलाल वर्मा और बलवंत सिंह मेहता तीनों थे। अगला देखें, अमृतलाल पायक व चुन्नीलाल का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से था? डूंगरपुर, मेवाड़, प्रतापगढ़ या मारवाड़? तो अमृतलाल पायक व चुन्नीलाल का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से था? तो इसका राइट आंसर से हो जाएगा प्रतापगढ़ प्रजामंडल, प्रतापगढ़ प्रजामंडल। अगला देखें, मेवाड़ राज्य प्रजामंडल की स्थापना के द्वारा की गई, कब की गई और किसके द्वारा की गई मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसकी स्थापना 24 अप्रैल 1938 को बलवंत सिंह मेहता के द्वारा की गई। बलवंत सिंह मेहता के द्वारा 24 अप्रैल 1938 में की गई। से राइट आंसर है। जो भी मित्र दे रहे हैं कमेंट बॉक्स में एक बार लाइक और शेयर कर दे क्लास को। अगला देखें, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेंटलमैन एग्रीमेंट किन किन के मध्य संपन्न हुआ? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के मध्य। किसके मध्य? मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के मध्य। इसका दे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखें, उत्तरदायी शासक की स्थापना की मान स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराजा को राजगद्दी छोड़ने पर बाध्य किया गया? बिल्कुल विजेंद्र सिंह, जगन सिंह, मान सिंह या किशन सिंह। क्या हो जाएगा राइट? जो भी विद्यार्थी इसका करेक्ट आंसर दे दे रहे हैं किशन सिंह, उन सभी का राइट है। क्या हो जाएगा? किशन सिंह। अगला देखें, निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान करना है, वही दिया हुआ है। बिजोलिया आंदोलन माणिक्यलाल वर्मा, राजस्थान सेवा संघ हरिभाई किंकर, सिरोही प्रजामंडल देशराज सिंह और मारवाड़ किसान आंदोलन राधा कृष्ण तात। गलत युग्म कौन सा है? तो राइट यहाँ पर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर से हो जाएगा सिरोही प्रजामंडल, सिरोही प्रजामंडल देशराज सिंह, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला देखें, इसमें भी वही गलत युग्म को पहचान करना है आपको। करौली प्रजामंडल त्रिलोकचंद्र माथुर, अलवर प्रजामंडल हरिनारायण शर्मा, सिरोही प्रजामंडल के गोकुल भाई भट्ट, बूंदी प्रजामंडल के माणिक्यलाल वर्मा। गलत कौन सा है इनमें से?
तो क्या हो जाएगा? दे हो जाएगा बूंदी प्रजामंडल के माणिक्यलाल वर्मा, ये यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा। अगला देखें, निम्नलिखित में से प्रजामंडलों का मुख्य उद्देश्य क्या था? प्रजामंडलों का मुख्य उद्देश्य क्या था? शासकों की सत्ता समाप्त करना, ब्रिटिश राज्य का अंत करना, सामाजिक कुरीतियों को मिटाना या नागरिकों के अधिकारों के लिए संघर्ष करना। करेक्ट आंसर दे कमेंट बॉक्स में। तो प्रजामंडलों का मुख्य उद्देश्य यही था, नागरिकों के अधिकारों के लिए क्या करना, संघर्ष करना। इसका दे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला है कांतिचंद चौथानी वे जमाल शाह का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से है? कोटा, धौलपुर, शाहपुरा या किशनगढ़? तो इनका संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से है? बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है विद्यार्थियों का। जो भी स्टूडेंट इसका दे दे रहे हैं किशनगढ़ प्रजामंडल, उनका यहाँ पर राइट आंसर है किशनगढ़ प्रजामंडल। अगला देखें, कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ चवालीस, पैंतालीस, बयालीस या उनचालीस। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल से हो जाएगा, उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी। नेक्स्ट, किशनगढ़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? अब किशनगढ़ प्रजामंडल की पूछी गई है, कुशलगढ़ की कब हुई? कुशलगढ़ की कब हुई? मैंने अभी बताया आपको उन्नीस सौ बयालीस में। तो किशनगढ़ की कब हुई? उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ चवालीस, उन्नीस सौ उनचालीस या उन्नीस सौ अड़तीस। कमेंट बॉक्स में बताएं। बिल्कुल उन्नीस का राइट आंसर से हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस में। अगला है, करौली प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? करौली प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस, उनचालीस, छत्तीस या उन्नीस सौ इकतीस। तो करौली प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? बिल्कुल ए हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तीस में। ये क्वेश्चन करौली वाला प्रश्न कई बार एग्जाम में आया हुआ है। अगला देखें, अलवर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? अलवर प्रजामंडल की उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनचालीस या उन्नीस सौ पैंतालीस। सारे मैंने एक साथ डाल दिए ताकि आपको दिक्कत ना हो, लिख लेना कहीं पर। और PDF हमारे Telegram group study exam academy में आपको मिल जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बे हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तीस में। अगला है, जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? जयपुर की उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ पैंतालीस या उन्नीस सौ बत्तीस। तो जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकतीस में हुई। ये यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। PDF आपको हमारे Telegram group study exam academy में मिल जाएगी। ये यहाँ पर नाम देख सकते हैं आप, Study Exam Academy, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। और यदि आपका कोई डाउट है तो हमें इंस्टाग्राम पर आप फॉलो कर सकते हैं। हमारी Instagram ID study exam academy के नाम से है। धन्यवाद, जय हिंद।